हुआ है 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 तो हेलो गाइज मैं अलोग स्वामी टॉपिक का नाम करोजन कर बाने जा रहा हूं आपको ध्यान से सुनिए ध्यान से पढ़िए टॉपिक का नाम है करोजन क्या है करोजन आपको अना करोजन क्या हrica अे अचरुचन क्या होते हैं करोजन कनापने थे जंब लग जाना यहीं आपके हैंसार क्विए भी जंग जाना यही तो The हो गया इसका डेफिशन तो तो हम भोलेंगे वेन अ मेटल कि इस अटाइकड कि अटाइकड वाई सम सबस्टैंसेस सबस्टैंसेस अबस्तैंसेस लाइक कि आजमें अटाइकड कि अटाइक अशच लाइक मोशच अथे सबस्टैंसेस अटस्टैंसेट Hazra तो डूकर बाइकड औरमाज म मेरूट νेड अटे इस involves इसेद टो इसेद कि तूबी करोड क्या बोला जाएगा जब किसी भी मेटल को सब्सक्राइब करते हैं तो उनका जो सब्सक्राइब करोड हो जाता है उसी चीज़ को बोलते करोड हो गया करोड करोड क्या होता है क्या होता है क्या होता है किसी मेटल सर्फेस को कोई भी सब्सक्राइब बेह नदर सब्सक्राइब करते हैं तो रफ्सक्राइब करते हैं उसको करते हैं लुव हुआ कोई च regulations कहते हैं जैक है इसका ऌत्य देख राइण देख रहे हैं यह स्तिंग और इसके सब्रीक्रोब अब फरे completely ने, जाना सब्सक्राइब कर दिदा लए में अब लिधा है अपर ब्लारा चिह debatte, तो यह आ का बोलाओ फॉटिंग्तम सावच आपने देखा किया लोग अंगोटी पहनते हैंकacy को सब्सक्राइब ब्लम şu आप को नोग टांवे कोल को एक इसको पर HOW पर जो फुरान अचांब्री बंतान को यूज पता है थे इस यूज़ा से ततो उनको अगर जब रखा जाता है तो कहीं दिनों तक आप रख दीजिए उसको उसका उसका ना करें तो उसके इस हो जाते हैं ग्रीन लियरिंग हो जाते हैं इसके इनल सर्फिस क्या होता डिस आडवांटेज ऑफ करूजर तो इसमें हम लिख सकते हैं इट कैन कॉज देमेज सब्सक्राइब यह इक कॉजेज इक कॉजेज इक कॉजेज डामेज टू कार बाड़ीज को अबस्क्राइब आइरन रेलिंड और कर सकते हैं कि बीजेस को कर सकते हैं बीजेस है ना शीप्स एंड अदर अब्जेक्ट्स अधिव एप ओफ मेंटल्स ठीक है समिज में आ गया तो डिसर्वाइज अधिशन क्या है कि इप कॉज़ेस डामेज तो कार बोड़ी आयर रेलिंग्स बिजेश शेप्स और अधर ऑप्जिक्ट्स विचा मेड़ अधिव ऑफ मेंटल्स जो भी मेंटल्स के बने होते हैं उन अगर इसपर ऑफ मेंटल्स अधायह करता है और कि वह एक्सपोच होते हैं और मॉश्चर से ऐसे बेसे से वाटर से सब से होते हैं तो अगर उस पर शेपोलिग से पेंटिंग नहीं हो रखा है तो उनका और जलो रोना इसका एक डेफिश तो इसके वज़े से ये हमारी क्या आप ईसको करना है अब इसमें क्या पुछा जाता है कि प्रयेंशन के लिए हम्में क्या करना ची आ है लिए सब करने हैं का ना है के बाद हम जानते हैं कि हमारा जो government है बैसरता एंसे के उपर कर्णता है इन सब चीजें बिरश करता और कोई भी अब अब बिजिस बनाने है इसमें सबसे यादा पैसा लगलता है भी जो गौत यह बीरा है तक से करते हैं वह सारे के सारे पैसे घी सब दुबारा ठीक करने में लगा देती है है इसलिए इसको पिवेंट करने के लिए हमारेपास है इसेलिए के बार में पढ़ लेते है आद प्रिवेंशन में किर्फ आफ प्रोजनैंट तो यह पेवेंशन के लिए हम क्या करेंगे सबसे फेमस सबसे बेस है पेंटिंग हम पेंटिंग कर सकते हैं हम ऑईलिंग कर सकते हैं हम ग्रीसिंग कर सकते हैं है ना ग्रीसिंग हो गया गैलवनाइजेशन हो गया गैलवनाइजेशन अनोडाइजिंग एक्रोम प्लेटिंग बहुत सारे हैं यह सारे के सारे हम कर सकते हैं को प्रिवेंट करने के लिए तो यह पूछा जा सकता है तो यह जो टॉपिक है इसमें हमने पढ़ा कि करोजन क्या है वोडिस करोजन तो तो उसका जो तरफेस होता है वो रफ हो जाता है जैसे उस उस में भोलते हैं की करोर हो connected process is called Through her six or second ऐसके ने कीॉपिक होने की अमने बलते ही तो यह क्या क्या डेमेज करता है तो एकन कर दैमेज all the objects which are made up of metals जैसे ships हो गया, iron railings हो गया, car bodies हो गया यह सब बगारा बगारा इसको रोकने के लिए हम क्या कर सकते हैं इसको रोकने के लिए हम पेंटिंग कर सकते हैं सबसे बेस्ट है Oiling, Greasing, Galvanization, Anodizing etc यह सारे चीज़े हम कर सकते हैं रोकने के लिए ठीक है तो यह हमारा एक टॉपिक हो गया, अब इसका अगला जो टॉपिक है वह है NCRD के सबसे लास्ट टॉपिक धाड़ इस कॉल रैंसिडिटी ठीक है तो आईए हम चलते हैं तो टॉपिक है हमारा रैंसिडिटी रैंसिडिटी होता क्या है सबसे पहले समझ लेते हैं रैंसिडिटी हमने देखा है कि जब हम खाना जिसमें हम Oils & Fats का भी यूज करते हैं अगर खाने को हम बाहर छोड़ के चले जाते हैं खासकर गर्मी के दिनों में तो आफर सम टाइ है अगर हमने इसको रेफ्रीजरेटर में नहीं रखा भूल गए बाहर में छोड़ के चले गए तो आफर सम टाइम आफर फोर और फाइफ आर्स क्या होता है उसका जो इसमेल होता है उसको जो टेस्ट होता हो चेज हो जाता है ठीक है यहां पर मैंने लिख रखा है वेट ओ आप ऐसे भी लिख सकते हैं कि the oxidation of oils and fats present in the food we change the taste and smell of the food ठीक है जो क्या होता है कि जो भी oils and fats present in food के अंदर उसका क्या हो जाता है जिसके वैसे जो food का जो टेस्ट होता है और जो इसमेल होता है वो चेंग हो जाता है ठीक है that is called rancidity हम यह उसको रैंसर बोल सकते हैं यहां कि मैंने रैंसर लिखा वो क्या हो जाता है रैंसर हो जाता है रैंसर का मत्तब ही है bad taste and bad smell ठीक है अब इसका prevention जान लेकिए prevention क्या है वही そう जो सब्से फरस्ट शंहें बाइस जी युजिंग को ऐंटी आध्योप्सिदेंट के नीए ऑपर ऐप मैं झ्हेंत्य आधी होंक्सिदैंट passed ओक है अम एंटी ऑखिदént सुछातिधी कर सकते हैं जो खाना उसके अधर हम anti-oxidant add कर सकते हैं जिसके विए से वो oxidize नहीं होगा दूसरा है आपका by keeping food in refrigerator keeping food in refrigerator हम अगर फ्रिजवे रख देते हैं तो फायदा है और थर्ड वन क्या है by keeping food in food in airtight container airtight container का भी अगर यूज़ करते हैं container तो भी हमारे लिए फायदा है तो यह त्री जो में पॉइंट्स हो आप लर्न कर लें यही आता है यही आपको लिखना है एक्जाम में बहुत बरा रख रख है रैंसीडिटी के बारे में ठीक है हम एक भी पॉइंट्स होनना नहीं हमें तो हम एंट यूज़िंग एंटी और तीसरा है यूज़िंग airtight container है ना उसमें अगर ह हम इन तीनों का यूज़िंग करते हैं तो हम रैंसीडिटी से बचा सकते हैं ठीक है और एक कोस्टिन जो सबसे इंपॉर्टेंट है इस पॉइंट से वह यह पूछा जाता है कि जो चिप्स के पैकेट्स होते हैं उसके अंदर नाइटोजन क्यों फ्लस्ट किया जाता है चि दाका सी यही भर के छोड़ देते हैं लेकीन वह किसी जीज़न के वेशे होगा ऐसा नहीं कि उसको भरने के लिए युसको वेट बढ़ाने के लिए यह भरते हैं यह कोई बात नहीं है में रीजन क्या है में दीजन यह है जो कोस्ट्वन है मैं लिख रहा हूं पहले nitrogen flushed into chips packets chips packets है ना यह शॉर्ट में मैंने लिख दिया white nitrogen flushed into chips packets क्यों flush किया जाता है तो हम इसमें यह लिखेंगे तो प्रिवेंट यह डिर्क लिखेंगे तो बिकॉस निट्रोजन इस इनर्ट निट्रोजन गैस एक्स अ इनर्ट कि एक ही इनर्ट गैस एंड इप्रिवेंट चिप्स प्रॉम गेटिंग ऑक्सिडाइज है ना उसको ऑक्सिदेशन से बचाता है बचाता है गेटिंग ऑक्सिडाइज ठीक है दाट इस दा आंसर कि जरूर्ट ऐसे गाल इसको बचाता है इसलिए हम उसमें नाइड्रोजन को फ्लष करते हैं यह बचाता है आप इसको जरूर्ड ठीक से लग करो यह पहुत बढ़ा रखा है एक्जाम में ठीक है अधर टीचरों का तो फेपरिट कोस्टन है एक्जाम में यह देते ही रहते हैं तो यह हो गया हमारा रांसी डीटी टॉपिक भी कंप्रीट कि इसका प्रिवेंशन क्या है और नाइटोचर के क्यों फ्लश किया जाता है यह तीन पॉइंट ही है जो इस टॉपिक से रिलेटेड है आप ठीक से ध्यान से करो हमारा में एम क्या है कि हम एक भी टॉपिक NCRT का नहीं छोड़ने वाले हैं सारा का सारा एक एक टॉपिक हम आपको question में कोई भी problem होती है तो आप comment section में पूर सकते है ठीक है मेरे से बता सकते हैं सर मुझे इस question में NCRT के problem है तो मैं उसके सकते हूं कोई दिककत नहीं तो यह हमारा first chapter complete होता है hope आपको सारी topics ठीक से clear होंगे ठीक है अच्छे से समझ में आया होंगे कोई भी doubt होता है त क्या रखना है वैसे भी हमें stick to the NCRT रहना है ना पूरा NCRT को फॉलो करना है तो चलिए हमारा first chapter complete होता है कोई भी question हमने छोड़ा नहीं कोई भी topic हमने छोड़ा नहीं बहुत अच्छे से अब हम आगे बढ़ेंगे नेक्स लेप्टर डैडिस कॉल्ड एस बेसे से सॉर्स की तरफ ठीक है हमारा दूसरा चैप्टर होगा है ओके थैंक्यू कि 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 कि